हेलो स्टूडेंट्स, आज के सेशन में हम Class 8 science के जो चैप्टर 2 है microorganisms फ्रेंड एंड फोई उसे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो यहाँ जो फर्स्ट टर्म है microorganisms, इसका मतलब क्या है पहले समझते हैं। ऑर्गेनिजम्स क्या है। ऑर्गेनिजम्स है लिविंग बींग्स। लिविंग बींग्स को हम ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। और माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल। माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल, वेरी स्मॉल और टाइनी कह सकते हैं आप। उसकी साइज अराउंड 1 माइक्रोन की साइज क्या होता है, ten to the power minus six. तो बहुत ही छोटे होते हैं जो microorganisms होते हैं, जो भी लिविंग बींग्स काफ़ी स्मॉल हैं, टाइनी है, अराउंड उनकी साइज टेन टू पावर माइनस सिक्स से स्टार्ट होगी, तो उसे हम कहते हैं microorganisms. तो यहाँ जो सब हेडिंग है फ्रेंड एंड फोई। फ्रेंड हमारे दोस्त होते हैं एंड फोई का मतलब है एनिमी। तो इसका मतलब ये है कि कुछ microorganisms हमारे दोस्त होते हैं और फिर कुछ microorganisms हमारे एनिमी होते हैं, हमारे लिए हार्मफुल होते हैं। तो वो हमारे दोस्त कैसे होते हैं? कुछ बैक्टीरिया होते हैं वो फूड प्रोडक्ट्स बनाने में हेल्प करते हैं, जैसे कि कर्ड, चीज़, लैक्टोबैसिलस के बारे में तो आपने सुना होगा, ये हमें कर्ड प्रिपेयर करने के लिए हेल्प करता है। उसी तरह कुछ microorganisms कैसे यूजफुल होते हैं, वो ब्रेड, केक्स, पेस्ट्रीज, अल्कोहल, कुछ मेडिसिन जैसे कि एंटीबायोटिक्स, ये सब बनाने में भी हेल्प करते हैं। आपने कभी टीवी में या फिर यूट्यूब में ब्रेड मेकिंग की रेसिपी देखा होगा आपने, या फिर आप खुद भी घर पे ब्रेड बनाए होंगे, आपकी मदर बनाए होंगे। तो जब ब्रेड बनाते हैं हम एक चीज़ तो ज़रूर यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? ईस्ट। हम ईस्ट यूज करते हैं। तो ईस्ट क्या है? ईस्ट भी एक microorganisms है। तो हम ईस्ट इसलिए यूज करते हैं ताकि हमारी जो ब्रेड है, केक्स है, जो पेस्ट्रीज है वो थोड़ी स्पॉन्जी बने, अच्छा लगे हमें खाने में, तो इसलिए हम ईस्ट ऐड करते हैं। तो इसी तरह microorganisms हमारे दोस्त भी होते हैं। कुछ microorganisms क्या करते हैं ना, डिकम्पोज करते हैं ऑर्गेनिक वेस्ट जैसे कि डेड प्लांट्स, डेड एनिमल्स, उन्हें सिंपल सब्सटेंस में डिकम्पोज करते हैं, हमारी एनवायरनमेंट को क्लीन रखते हैं। और कुछ ऑर्गेनिजम्स, microorganisms हमें रिसाइकलिंग करने में भी हेल्प करते हैं। तो इसी तरह microorganisms हमारे फ्रेंड हैं। तो microorganisms हमारे एनिमी कैसे हुए? क्योंकि कुछ microorganisms हमारे खाने को अगर हमारी खाना कुछ दिन बाद ख़राब होना हो जाएगा, कुछ दिन, कुछ ज़्यादा दिन हम अगर उसे स्टोर करे होंगे तो उस पर खुद ब खुद ग्रो हो जाते हैं, उसे स्पॉइल कर देते हैं। और हम अगर गलती से भी हम उस खाने को कंज्यूम करते हैं ना तो वो हमारे लिए कोई ना कोई डिजीज़ कॉज करता है, हमारे लिए फूड पॉइजनिंग भी कॉज कर सकता है। उसी तरह कुछ अदर डिजीज़ भी microorganisms क्रिएट करते हैं, जैसे कि small pox, chicken pox, common cold, skin infection, typhoid, ये सब भी कॉज करते हैं। तो इसलिए microorganisms हमारे लिए हार्मफुल भी होते हैं। तो हमें समझना पड़ेगा कौन सी कौन सी microorganisms हमारे फ्रेंड है और कौन सी कौन सी हमारी एनिमी है। We see several kinds of plants and animals around us. तो हम हमारे आसपास बहुत टाइप के प्लांट्स देखते हैं, एनिमल्स देखते हैं, उन्हें खुले आंखों में देखते हैं, नेकेड आई में देखते हैं। However, there are other living organisms around us which we cannot see with eyes alone. तो और भी कुछ लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं हमारे आसपास जिन्हें हम नेकेड आई में नहीं देख सकते। Which we cannot see with eyes alone. These are called microorganisms और microbes. तो microorganisms बहुत ही स्मॉल होते हैं, एक्स्ट्रा स्मॉल होते हैं, काफ़ी टाइनी होते हैं, इन्हें माइक्रोब्स भी कहा जाता है। तो जो भी स्मॉल ऑर्गेनिजम्स को हम खुले आंखों से नहीं देख सकते, नेकेड आई से नहीं देख सकते, उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है microorganisms और माइक्रोब्स। ये सारे फिगर्स देख रहे हैं आप, ये सब microorganisms या फिर माइक्रोब्स की फिगर्स हैं। You might have observed that during rainy season, moist bread gets spoiled and its surface gets covered with grayish white patches. जब रेनी सीजन आता है ना, आपने देखा होगा अगर आप ब्रेड घर पे लाए हैं और कुछ ज़्यादा दिन के लिए स्टोर करके रख दिए हैं उस ब्रेड को, ब्रेड की कोई एक्सपायरी डेट भी होगी, अगर वो एक्सपायरी डेट ही चली गई तो क्या होगा, ब्रेड के ऊपर ग्रे कलर की वाइट पैचेस आ जाएंगे। आप देख पा रहे हैं यहाँ ग्रे कलर की वाइट वाइट पैचेस हो आ गए हैं और ये ब्रेड भी खाने लायक नहीं है, ये स्पॉइल हो गए हैं। तो ये जो पैचेस है ना, ये है ब्रेड मोल्ड।
यह है ब्रेड मोल्ड, ये एक काइंड की फंगस होते हैं, हम इन्हें आगे डिटेल्स में पढ़ेंगे। तो रेनी सीजन में क्या होता है, हमारी जो ब्रेड की अगर एक्सपायरी डेट आ गई और कुछ ज़्यादा दिन के लिए हम उन्हें घर पे स्टोर करके रख लिए तो क्या होगा, ग्रे कलर की वाइट वाइट पैचेस आ जाएंगे ब्रेड के ऊपर। When these patches are observed through a magnifying glass, अगर इन्हें जो वाइट वाइट पैचेस आ गए हैं ग्रे कलर को, उसे अगर हम एक मैग्नीफाइंग ग्लास के थ्रू देखेंगे, हम क्या देखेंगे, we see tiny black rounded structures. तो हम देखेंगे बहुत ही छोटे-छोटे ब्लैक कलर की राउंडेड स्ट्रक्चर्स देखेंगे मैग्नीफाइंग ग्लास के थ्रू, ठीक है। तो ये एक बंच में ग्रो होते हैं, इसलिए ये मैग्नीफाइंग ग्लास के थ्रू देखते हैं। तो यह है ब्रेड मोल्ड, जो कि एक काइंड के फंगस होते हैं। ये भी एक microorganisms है। Water and soil are full of tiny organisms, though not all, all them, all of them fall into the category of microbes. जो वाटर में, सॉइल में बहुत सारे टाइनी ऑर्गेनिजम्स हैं, पर कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे भी होते हैं जिसे हम microorganisms या फिर माइक्रोब्स के अंदर कैटेगराइज नहीं कर सकते, क्योंकि कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे भी होते हैं जिन्हें हम नेकेड आई में तो नहीं देख सकते, पर उनकी साइज उतनी स्मॉल नहीं होती, उतनी टाइनी नहीं होती। जैसे कि microorganisms की size around ten to the power minus six से स्टार्ट होता है, उस तरह उस ऑर्गेनिजम्स के साइज इतने छोटे नहीं होते। तो इसलिए ऐसे कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं जो स्मॉल होते हैं, पर वो microorganisms यानी माइक्रोब्स की कैटेगरी में उन्हें कैटेगराइज नहीं किया जाता। कुछ एक्टिविटीज़ के थ्रू भी आप चेक कर सकते हैं कि हमारे आसपास microorganisms की प्रेजेंस को आप फील कर सकते हैं। आप क्या करेंगे, आप कुछ मॉइस्ट सॉइल यानी गीली मिट्टी लेंगे, उसे आप एक बीकर में डाल दीजिए। एक बीकर में आप मॉइस्ट सॉइल डाल दीजिए और फिर मॉइस्ट सॉइल डालने के बाद उसे वाटर से कवर कर दीजिए, उसमें पानी डाल दीजिए, ठीक है। तो कुछ वक्त के बाद जो सॉइल पार्टिकल्स हैं वो बॉटम पार्ट में सेटल हो जाएंगे और ऊपर पानी होगा। तो इसी पानी से ना आप कुछ ड्रॉप्स पानी को किसी ग्लास के स्लाइड के ऊपर रख के अगर माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो देखेंगे काफ़ी स्मॉल टाइनी ऑर्गेनिजम्स आपको देखने को मिलेगी। तो वही माइक जो स्मॉल स्मॉल ऑर्गेनिजम्स हैं उसे हम कहते हैं microorganisms.
These microorganisms or microbes are small small in size that they cannot be seen with the unaided eye. तो ये जो microorganisms और माइक्रोब्स होते हैं वो बहुत ही स्मॉल होते हैं, एक्स्ट्रा स्मॉल होते हैं साइज में, तो इसलिए विदाउट कोई एड हम नेकेड आई में उसे नहीं देख सकते। एड में आप ले सकते हैं माइक्रोस्कोप या फिर कोई मैग्नीफाइंग ग्लास, ये सारे एड्स यूज करके आप इन microorganisms यानी माइक्रोब्स को देख सकते हैं। Some of these, such as the fungus that grows on bread, can be seen with magnifying glass. जो ब्रेड मोल्ड फंगस है वो थोड़े बड़े होते हैं, वो एक ही बंच में ग्रो होते हैं, इसलिए वो मैग्नीफाइंग ग्लास से दिख जाते हैं, हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत नहीं पड़ती। Others can not be seen without the help of a microscope. और जो microorganisms हैं ना, उन्हें विदाउट माइक्रोस्कोप हम देख ही नहीं सकते, क्योंकि वो फंगस की तरह बंच में ग्रो नहीं होते ना, तो इसलिए हम उन्हें विदाउट माइक्रोस्कोप नहीं देख सकते। ये देख पा रहे हैं ये कितने छोटे हैं, तो इन्हें माइक्रोस्कोप के विदाउट माइक्रोस्कोप के हम नहीं देख सकते। That is why these are called microorganisms और माइक्रोब्स। इनकी साइज के लिए ही इन्हें कहा जाता है microorganisms और माइक्रोब्स। बहुत ही स्मॉल होते हैं, टाइनी होते हैं। Microorganisms are classified into four major groups. इन्हीं फोर मेजर ग्रुप्स को हम आगे जाकर डिटेल्स में पढ़ेंगे। आज इसकी कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो वो फोर मेजर ग्रुप्स क्या है? पहला है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया के एग्जाम्पल्स में आप देखिए spiral bacteria, rod shaped bacteria, ये सब बैक्टीरिया की एग्जाम्पल्स हैं। फिर आते हैं आल्गी। आल्गी में है क्लामाइडोमोनस, स्पाइरोगायरा, ये दोनों एल्गी के एग्जाम्पल्स हैं। ये सब हम आगे डिटेल्स में पढ़ेंगे। प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ में है क्या? एमोइबा, पैरामेशियम, ये सब प्रोटोजोआ हैं। फिर आता है आपकी फंगाई। ये देखिए ब्रेड मोल्ड जो हमने अभी अभी पढ़ा, ये भी एक फंगस है। पेनिसिलियम, एस्परजिलस, ये सब आपकी फंगाई के एग्जाम्पल्स हैं। तो ये जो फोर मेजर ग्रुप्स हैं, जैसे कि फंगाई, प्रोटोजोआ, आल्गी, बैक्टीरिया, ये सारी एग्जाम्पल्स आप देख लिए। और फिर हम इन्हें नेक्स्ट क्लास में बिल्कुल डिटेल्स में कवर करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.